गुद मॉर्निंग चिल्डरन वेलकम बैक इन टुदेश ओनलाइन क्लास इन प्रेवियस क्लास वी हैव स्टेड अबाउट कंपैरिजन आफ नंबर्स हमने पिछली क्लास में कुश्चिन नंबर वन पढ़ा था तोड़े वी विल स्टार्ट फॉम दा कुश्चिन नंबर टू रिंग दे स्मॉलेस नंबर इन इच आपको सब में 1234566 नंबर दिये और आपको उनमें से सबसे चोटे नंबर को क्या करना है सर्कल करना है तो अब यहां पे सबसे चोटे नंबर के लिए आप देखिए सब में डिजिस बराबर है तो आप लोग सब 10,000 वाली पोजिशन देख लीजिए यहां पर 89, 96, 86, 30, 26, 32 तो जो सबसे चोटा नंबर कौन सा है 26,000 तो इसको क्या करेंगे 26,000 को हम लोग सर्कल करेंगे नेक्स्ट में फिर से देखिए सब में डिजिस बराबर हैं 3 के बाद कॉमा 3 के बाद कॉमा 3 के बाद में कॉमा 3 के बाद तो आप लोग 10,000 की पोजिशन में 87, 85, 78, 65, 29, 99 तो सबसे चोटा कौन है यह वाला next देखिए अब यहाँ पे सब में digits देखिए अब यहाँ पे आपको दिख रहा है यह 10,000 में यह भी 10,000 में यह 10,000 में इसलिए हमें 1000 वाली में देखनी है तो यह 2 है, यह 1 है, 2 है, तो सबसे छूटी कौन है, यह वाली, 1295, next में देखिए, फिर से वो देखिए, सब में 1, 2, 3, 4, 5, 5, 5, 5, 5, 5, तो आप लोग 10,000 की पोजिशन में देखिए, 28, 26, 22, 19, 33, 30, तो सबसे smallest कौन है, 19, next में देखिए, again, अब यहां पे, यह 5 डिजिस, 5 ड तो सबसे किस में कम है, 4 डिजिस, तो यह इसका अंसर होगा, 9560, now, come to next page, अब क्या लिखा है, copy and write the numbers in order from least to the greatest, हमें अपने copy में इनको लिखना है, और छोटे से बड़ा लिखना है, least to greatest, अब लिखना है, अब लिखना है, सबसे चोटा नंबर कौन है, यह 30 है, यह 60 है, तो स सबसे चोटा नंबर है, हमारे पार 10,000, तो हम लोग यहा पर लिखेंगे 10,000, इसके बाद हमारे पास नंबर कौन है, 30,000, इसके बाद हमारे पास नंबर क्या है, 60,000, next वाले बी में फिर से देखिए, क्या है, आप अपनी बुक में देखिए, बी में है78,000, फरस्ट डिज तो 72,451 उसके बाद में आपका आएगा 78,632 और उसके बाद सबसे बड़ा हो जाएगा 85,274 अब आप लोग देखिए यह दो मैने कर दिये हैं बाकी आप लोग इसमें इन दो आप लोग खुद अपना प्रेक्टिस बुक में ट्राइ करेंगे now copy and rearrange the following numbers in ascending order जैसे least to greatest होता है same way में भी आपका क्या है ascending order ascending order मतलब छोटे से बड़ा अब आपके पास यह एक series है देखिए इसमें 11,000 है 75,000 है 8,000 है 19,000 है 68,000 है 70 तो सबसे कम डिजिट किसमें इसमें तुमारा first number होगा 8,300 next number हमारा क्या होगा 11,000 next number हमारा क्या होगा 17, 19, then 68, then 75 same way इसमें भी ऐसे ही है फिर से देखिए सब में डिजिट पराबर हैं तो हम लोग से फर्स डिजिट देखेंगे 16, 92, 85, 14, 82, 98 तो सबसे छोटी डिजिट कौन सी है 14,000 तो इस फर्स नमबर पे 14,000 सेकंड 16,000 वाला 3 नमबर पे कौन सा आएगा आप देखिए 85,000, 82,000 उसके बाद 85,000, 92,000 and 98,115 अब है copy and rearrange the following numbers in descending order और descending order में क्या करते हैं बड़े से छोटा अब फिर से इसमें देखिए सम में डिजिस बराबर हैं तो क्या करो कि सबसे बड़ा नमबर इसमें कौन है सबसे बड़ा नमबर इसमें है 30,000 फर्स नमबर 30,000 सेकंड नमबर पे क्या लिख 18,000 नेक्स 17,000 वाला उसके नहीं 30,000 वाला सॉरी उसके बाद 20,000 दें 18,000 दें 17,000 and the smallest number is 12,571 अब इसमें देखिए अब इसमें थोड़ा सा चेंज है डिजिस का 1 2 3 4 डिजिस 1 2 3 4 5 1 2 3 तो सबसे पहले ही तो सबसे चोटा हो गया क्योंकि ये सबसे चोटी डिजित है तो इसको देखिए इसको देखिए इसको तो इसमें सबसे बड़ा कौन है 31,005 सेकंड नमबर पे 28,019 फिर 19,436 उसके बाद में 8,472 फिर 6,037 and last is 708 नाओ टिक दा लीस नमबर इन इच अब दा फॉल्लाइं सेट्स अफ नमबर इनमें जो सबसे चोटा नमबर है उसको क्या कर करना है टिक करना है अभी 67 है यह 60 है यह 48 है 56 है तो सबसे चोटा कौन है 48,000 फिर एक्स देज 72,000 वाला 24,000 ने 31 में 49 में तो सबसे चोटा कौन सा है 24,200 तो चिल्डरन आज हम आपको खाली कितना 6 तक ही कराएंगे और आप लोग इसकी प्रेक्टिस करिएगा और मैं आपको क कुछ काम दोंगे कॉपी में करने का आप अपनी कॉपी में करिएगा एंड उसके बाद में हम लोग नेक्स क्लास में मिलेंगे तिल देन स्टे होम एंड स्टे सेफ